Hello guys, welcome back to my channel. So guys, today we will discuss a exercise that is based on the conjunction. तो सो uh, आज हम conjunction के ऊपर एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे, कौन सी अप्रोप्रिएट conjunction को हम फिल करेंगे इन फिलिंग द ब्लैंक्स में। तो complete in sentence using the appropriate conjunction. तो conjunction मैं आपको पहले ही पढ़ा चुकी हूँ, conjunction कौन कौन सी होती हैं और उसके अंदर कौन कौन से वर्ड्स आते हैं जो हम यूज करते हैं एज अ conjunction, तो वही हम यहाँ पे यूज करेंगे। The first sentence is the house will flood dash you fix the roof. ठीक है, वो कह रहा है हाउस में क्या आ सकता है, ब्लड आ, आ, फ्लड आ सकता है unless you fix the roof. अगर तुम रूफ को जो है, छत को जो है वो प्रॉपर फिक्स नहीं करोगे, मतलब प्रॉपर तरीके से नहीं बनाया होगा, तो वहां पे क्या हो सकता है, फ्लड आ सकता है। आपका फर्स्ट फिलिंग द ब्लैंक्स में क्या आएगा, unless. Okay, the second is Rahul is dash intelligent and dash hard work. वो कह रहा है सेकंड सेंटेंस में Rahul is neither neither intelligent nor hard work. ना तो वो इंटेलिजेंट है ना तो वो हार्ड वर्किंग है। ठीक है, तो यहाँ पे नीदर और नॉर आएगा। तो third sentence, Shyam will play today dash he gets a chance. वो कह रहा है श्याम विल प्ले टुडे, वो आज खेलेगा, इफ अगर ही गेट्स ए चांस, अगर उसे चांस मिलता है तो he will play today. The fourth is you can't succeed dash you work hard. वो कहता है तुम कभी सक्सीड नहीं कर सकते अनलेस यू वर्क हार्ड। जब तक तुम वर्क हार्ड नहीं करोगे तो यू कांट सक्सीड, तुम कभी सक्सेसफुल नहीं हो पाओगे अनलेस यू वर्क हार्ड। इस तरह से ये जो सेंटेंसेस है, कई बार हम ऐसे conjunction का ना भी पता हो तो हम कुछ या खुद से भी इन वर्ड्स को पुट कर सकते हैं, क्योंकि ये तो हम नॉर्मल है जो हम यूज कर लेते हैं बहुत बार। ठीक है, six fifth is we must reach there dash anyone else. वो कहता है वी मस्ट रीच देयर, हमें वहां पे क्या होना चाहिए, पहुंचना चाहिए। दिस इज द मस्ट, ये इंपॉर्टेंट है कि हमें वहां पे पहुंचना है बिफोर एनीवन एल्स, मतलब किसी भी और से हमें uh, पहले, हमें कोई और पहले पहुंचे, इससे पहले ये जरूरी है कि हम वहां पे पहुंचे। Six one is Sam is dash a fool dash a stupid. तो Sam is neither a fool nor या इधर अ फूल और स्टूपिड। आप दोनों ही चीजें नीदर और नॉर भी फिल कर सकते हैं, इधर और और भी फिल कर सकते हैं, दैट इज योर चॉइस। ठीक है, आप ऐसे भी कर सकते हैं, ना तो वो फूल है ना तो वो स्टूपिड है, जहां ऐसे बोल सकते हैं जहां तो वो स्टूपिड है जहां तो वो फूल है, तो इधर और और भी फिल कर सकते हैं, and you can also fill neither and nor. तो seventh is I fell asleep dash I was watching TV. वो कहता आई फेल एस्लीप, मैं गहरी नींद में सो गया था, कब, while I was watching TV, क्योंकि तब मैं क्या कर रहा था, मैं टीवी देख रहा था और मैं गहरी नींद में सो गया था।
Eighth is Samuel was eating food dash the postman arrived. वो क्या कर रहा था, खाना खा रहा था। When the postman arrived, जब पोस्टमैन पहुँचा तो सैमुअल क्या कर रहा था, ईटिंग फूड मतलब खाना खा रहा था, ठीक है। तो this is your eighth sentence. The ninth one is I was angry dash I didn't argue. वो कह रहा मैं गुस्से में था, सो यहाँ पे जहाँ क्या आएगा आपका स्टिल, क्योंकि आ, हम यहाँ पे conjunction यूज कर रहे हैं, आप, आप यहाँ पे, अम, इसलिए जहाँ मैंने आर्ग्यू नहीं किया because I was angry, so भी आ सकता है, आप यहाँ पे इस तरीके से भी फील कर सकते हैं। I was very hungry still I didn't argue, मैं बहुत गुस्से में था इसलिए स्टिल जब तक कि मैंने आर्ग्यू नहीं किया, ठीक है। Tenth is she was unhappy, वो क्या थी, खुश नहीं थी, dash she, she was rich, वो कह रहा है वो अनहैप्पी थी आल्दो शी वाज रिच, लेकिन वो अमीर तो थी बट शी वाज अनहैप्पी, ठीक है, लेकिन फिर भी वो क्या थी, अनहैप्पी थी, तो यहाँ पे हम आल्दो फिल करेंगे। I like him very much dash he is my best friend, वो कह रहा है मैं उसे बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ बिकॉज, क्यों, आप सिंस भी देखिए, अब यहाँ पे सिंस बिकॉज एज जो है ये आपका बिकॉज का रीजन देते हैं, ये रीजन के लिए conjunction है, ये आपकी मैक्सिमम सबॉर्डिनेटिंग conjunction यूज हो रही है, तो ये आपका क्या है, तो इ-, इसको यहाँ पे आप I like him very much, वो कहता है मैं उसे बहुत अच्छे तरह से पसंद करता हूँ since he is my best friend, जब because he is my best friend, क्योंकि वो मेरा क्या है, बेस्ट फ्रेंड है। Twelfth, I can't believe you dash you speak the truth, वो कह रहा है आई कांट बिलीव यू, मैं तुम्हें बिलीव नहीं कर सकता until you speak the truth, जब तक तुम सच नहीं बोल सकते मैं तुम्हें क्या नहीं कर सकता, जब तक तुम सच नहीं बोल सकते मैं तुम्हें, अ, मतलब विश्वास ट्रस्ट जो है वो तुम पे नहीं कर सकता। 13 is your Annie is dash tall dash Rahul, Annie is as tall as Rahul, Annie किसकी तरह टॉल है, राहुल की तरह, ठीक है। Fourth one is we don't know dash Ram failed in the examination, वो कह रहा है हम नहीं जानते हैं, वी डोंट नो, अब क्या आएगा, we don't know why Ram failed in the examination, this is the आपका क्वेश्चनिंग हो रही है कि क्यों राम फेल हो गया, we don't know about the, uh, result, about the, uh, मतलब जो फेल हुआ है उसके बारे में हम नहीं जानते हैं। 15 is your Suresh is clever dash proud, वो कह रहा है सुरेश क्या है, एक क्लेवर बॉय है बट प्राउडी भी है, ठीक है, बट प्राउड, लेकिन वो क्या है, प्राउड भी, प्राउडी भी है। I can't attend the meeting dash I am suffering from fever, वो कहता है I can't attend the meeting, मैं मीटिंग को अटेंड नहीं कर सकता बिकॉज as I am suffering from, because I am suffering from fever, क्योंकि रीजन है ना आप क्या क्यों नहीं मीटिंग अटेंड कर रहे हो, because you are suffering from fever. तो दिस इज द 16 वन। तो this is the village dash I lived in my childhood, वो कहता है दिस इज द विलेज, ये वो वाला विलेज है वेयर, जहाँ पे I lived in my childhood, जहाँ पे मैं अपने चाइल्डहुड में रहा था, तो यहाँ पे आपका वेयर आएगा। Second is Veda is dash kind and dash humble. वो कह रहा है Veda is both kind, Veda क्या है, काइंड भी है एंड हम्बल भी है, बोथ काइंड एंड हम्बल, वो दयालु भी है और बहुत ही हम्बल नेचर की भी है। 19 is your you better keep quiet dash you will be sent outside. वो कहता है you better keep quiet dash you will be sent outside. तो यहाँ पे क्या आएगा, तुम अच्छे से चुप करके बैठ तो बैठो, otherwise you will be sent outside, तुम्हें बाहर भेज दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा otherwise. This is Jack's new mountain bike. Sorry, यहाँ पे जैक जो है that is the name of a boy, तो जे जो है वो आपका कैपिटल में आएगा, तो this is the typing mistake. तो दिस इज जैक्स न्यू और जैक्स के साथ एपोस्ट्रोफी एस भी आएगा। This is Jack's new mountain bike dash he got from his parents, ठीक है। अ, वो जैक्स की न्यू माउंटेन बाइक है, अ, विच, अब आएगा विच, जो कि उसने क्या किया है अपने पेरेंट्स से ली है। He locks it up every evening, हर इवनिंग में उसको, अ, लॉक कर देता है, क्यों, so that nobody can steal it, ताकि कोई भी उसे चुरा ना सके। तो सो दैट मीन इसलिए वो बंद कर देता है ताकि कोई उसे चुरा ना सके। तो यहाँ पे आपका आएगा सो दैट और यहाँ पे आपका आ जाएगा विच। 21 dash my father loves jazz he does not often listen to it. यहाँ भी कैपिटल में जे आएगा क्योंकि this is also the name of a person. तो 21 में आपका क्या है, although my father, uh, father loves jazz he does not often to listen him. तो वो उसकी सुनते, वो मेरे पापा जो है उसकी वो करते हैं, एंड ही डज नॉट, पर उसकी क्या करते हैं कभी कभार उसकी सुनते नहीं है, ठीक है। 22 वो कह रहा है dash we were driving through the countryside we saw lot of nice villages. वो कहता है ऑल, अ, यहाँ पे आपका क्या आएगा, ट्वेंटी, अ, 22 में आपका आएगा while we were driving through the countryside. वो कहता हम कंट्री साइड से ड्राइव कर रहे थे तो हमने क्या देखा था, we saw lots of nice villages, हमने बहुत सारे विलेजेस को देखा था जो बहुत ही अच्छे थे। तो यहाँ पे आपका वाइल आएगा, मतलब वाइल का मीनिंग होता है ड्यूरिंग, दौरान, उस दौरान हमने बहुत सारे, अ, विलेजेस को देखा। 23 Honda makes cars dash motorcycle. Honda, Honda makes car as well as motorcycle, वो कार तो बनाते ही है एज वेल एज और साथ में मोटरसाइकिल्स भी बनाते हैं। Honda is the company, automobile company है जो आपके कार्स और मोटो, मोटरसाइकिल वगैरह को, अ, बनाते हैं। तो 24 का और flight attendants must be able to speak dash English and Spanish. वो कहता है हमारे जो।
फ्लाइट अटेंडेंट है वो क्या करते हैं, वो इस योग्य है कि वो क्या बोल सकते हैं, दोनों ही language, both English and Spanish, जहाँ पे बोथ आएगा। The weather was perfect, it was dash too hot dash too cold. वो कहता वेदर बिल्कुल परफेक्ट था because it was neither too hot nor too cold, ना तो बहुत ज्यादा हॉट था ना तो बहुत ज्यादा कोल्ड था। तो यहाँ पे नीदर और नॉर आएगा, यहाँ पर इधर और और नहीं आ सकता। इधर टू हॉट, जहाँ तो बहुत ज्यादा हॉट था यहाँ बहुत ज्यादा कोल्ड था, that is not the perfect weather कि जहाँ तो बहुत ज्यादा गर्मी हो जहाँ बहुत ज्यादा सर्दी हो, ठीक है। तो Sally invited me to her party last weekend dash I had to tell her I couldn't come. कहता है Sally invited me to her party, उन्होंने पिछले, अम, वीकेंड मुझे इनवाइट किया था पार्टी पे, ठीक है। However I had to tell her I couldn't come, जबकि मैंने उसे बता दिया था कि मैं नहीं आ सकती हूँ। तो 27 का यहाँ पे हाउएवर आएगा। 27 का I started to learn Italian dash my stay in Rome. I started to learn Italian, वो कहता है मैं क्या स्टार्ट किया है, इटालियन, अम, लर्न करना शुरू की है during my stay in Rome, जब भी मैं मतलब उस वहाँ रहने के दौरान मैंने इटालियन को भी सीखना शुरू कर दिया था, ठीक है। 28 आपका dash being the better team we lost the match. वो कहता है despite being the better team होने के बावजूद भी हमने मैच को क्या कर दिया, खो दिया। जैसे अभी इंडिया और का मैच हुआ था, आ, आपका, और उसमें इंडिया हार गई थी, तो अब वो कह रहा है कि इंडिया वालों ने अच्छा खेला है लेकिन चलो गेम है, कोई हारेगा एक जीतेगा। तो जैसे उसमें है कि अच्छी टीम होने के बावजूद भी उन्होंने क्या कर दिया अपनी despite being the better team, अच्छी टीम होने के बावजूद भी, अ, वी लॉस्ट द मैच, हम अपना मैच जो थे वो क्या कर दिया, खो दिया, मतलब हार गए। तो 29 का dash we had not eaten for over 20 hours we were not hungry. तो यहाँ पे आपका आएगा even though, even though we had not eaten for over 20, हमने, अ, 24 और 12 आवर्स से पर नहीं, अ, मतलब ज्यादा हो गया, हमने अभी तक कुछ भी नहीं खाया है, वी वर नॉट हंग्री, और ना तो हम हंग्री हैं, ठीक है। I arrived late for the show dash the bad traffic. देखो वो रीजन दे रहा है कि आप वो क्या हुआ, लेट पहुँचा शो में because of, because the bad traffic भी हो सकता है या ड्यू टू बैड ट्रैफिक, ठीक है। किसके कारण, बैड ट्रैफिक होने के कारण वो क्या हुआ, लेट पहुँचा, ठीक है। तो गाइज ये जो वीडियो, ये जो आपकी स्लाइड है, ये आपकी एक्सरसाइज मैं आपको एक दे रही हूँ होमवर्क के लिए। तो ये आपका एक प्रैक्टिस वर्क रहेगा conjunction के ऊपर।
इन सभी सेंटेंसेस में आपको अप्रोप्रिएट Conjunction फिल करनी है कि कौन सी Conjunction आएगी। आप अच्छे से इसको रीड कीजिए, Conjunction की वीडियोस देखिए और देन इसको फिल कीजिए। ये आपका अच्छे से practice वर्क हो जाएगा। और भी बहुत सारी एक्सरसाइजेज आप यूट्यूब से, गूगल से देख के लगा सकते हैं, अपनी practice वर्क कर सकते हैं। Then you can properly, uh, understand, uh, how to fill the conjunction in different different types of the sentences. Okay, तो this is for your homework. तो गाइज ये जो आपकी Conjunction की, अ, vid-, अ, एक्सरसाइज थी, ये मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में होमवर्क के लिए दी थी। आज हम इसको डिस्कस करेंगे। आई होप कि आप सबने अपने आंसर्स मार्क करके रखे होंगे। तो आज देखते हैं इसको किस तरीके से कौन-कौन सी Conjunction इसमें फिल हुई है, ठीक है। The first is the I asked you to come dash see me. कहता है मैंने तुम्हें कहा था कि तुम आओ एंड सी मी और मुझे देखो। तो ये क्या है आपका एंड आएगा। Second, what you suffer from is nothing more dash less than sheer ignorance. तो वो कहता है what you suffer from is nothing more, that is the nor, nor आएगा यहाँ पे, ठीक है। Third is he helped himself to another drink, his hand shaking dash, uh, that he could hardly hold the decanter. तो यहाँ पे आपका आएगा सो दैट, ये पूरी ही Conjunction आएगी। सो मैंने दैट पहले से लगा दिया, आप सो भी लगा सकते हैं, सो भी एक Conjunction है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सो फिल होगा। Fourth is they entered the room dash close the door behind him. They entered the room and close the door. उन्होंने रूम में एंटर किया था और डोर बंद कर दिया बिहाइंड हिम, उसके पीछे से, ठीक है। Dash this was not to be the end. अब वो कह रहा है बट दिस वाज नॉट, लेकिन ये जो है ये एंड नहीं है। हो सकता है इसके आगे कोई और सेंटेंस हो तो हमने बीच में से उठा के यहाँ पे लिखा तो यहाँ पे बट आएगा, ठीक है। तो six is the his legs were trembling so that, यहाँ पे क्या आएगा सो दैट, इसलिए he could hardly sit his horse, इसलिए उसने उस, अपने हार्ट हॉर्स जो है उसको बिठा दिया, ठीक है, बैठ सकता है मतलब। He came to me dash laid his hand on my shoulder. अब सेवंथ है he came to me and laid his hand, और अपना हाथ ऑन माय शोल्डर पे रख दिया, ठीक है। तो eighth, it moved after a moment और टू, वो मूव करेगा या तो एक मूवमेंट के बाद या दो मूवमेंट के, मतलब दो पल के बाद या एक, एक दो पल के बाद, वो हम बोलते हैं ना एक दो पल के बाद, तो एक दो मूव पल के बाद वो चला जाएगा, मूव करेगा, मूव करता है मतलब। It really means nothing more, ना तो बहुत ज्यादा nor less than the sweet expression sometimes observed in the eyes of a sorrowful animal, ठीक है। तो टेंथ में आपका there was nothing for it but to go, वो कहता उसके आँखों में कुछ भी नहीं था फॉर इट उसके लिए, बट टू गो, लेकिन जाने दो, ठीक है। तो ये क्या आपका बट आएगा। He went round to the door dash open it, यहाँ पे आएगा he went round to the door and open it, उसे ओपन कर दिया। ट्वेल्थ का then he came to her dash took her hand, वो कहता है then he came to her, तब वो आया, एंड तब वो आई उसके पास, एंड टुक हर हैंड, और उसका हाथ ले लिया मतलब। थर्टीन का the others turns and looked at him, दूसरों ने टर्न किया एंड लुक्ड और उसकी तरफ देखा। तो she waited for an answer what none come came, वो कहता वो वेट कर रहा था आंसर्स के लिए लेकिन कोई भी आंसर नहीं आया, तो बट आएगा। He went to her and laid his hand on his shoulder, तो ही वेंट, ये शायद ऊपर रिपीट हो गया है आपका, हाँ, ये यहाँ पे आपका नहीं रेपिटेशन नहीं है। He went to her and and हाँ यहाँ पे he came to me और laid his hand, uh, his hand on my shoulder, तो ये एंड वाला सेम ही हो गया लेकिन फर्स्ट वाला। He went to her and laid his hand on her shoulder, ठीक है। ये आप Okay friends, thanks for watching my video. If you like my video, then please like, share and subscribe my channel.